Hello, good morning and welcome back friends. आप देख रहे हैं Golden Era Education YouTube channel. आज के इस वीडियो में बात करेंगे तीन दिसंबर से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर बनते हैं सारे इस लेसन में कंप्लीट करेंगे। साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सो पूरे लेसन को ध्यान से और लास्ट तक आप जरूर देखिएगा। आफ्टर देन आप इस, इसकी PDF जो है डाउनलोड कर लीजिएगा आप, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आपको इसकी PDF मिल जाएगी। पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब प्लस उस साइड में बेल आइकन है नीचे इस तरह का, इसे आप जरूर दबा लीजिएगा। इसी से आपको आने वाली जो अपनी नई चैनल की वीडियोज़ है वो आपको मिलती रहेगी कंटिन्यू, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं जो लास्ट वीडियो क्विज थी आपके लिए। हाल ही में निम्न में से किस राज्य द्वारा भूधार नामक योजना की शुरुआत की गई है? तो आपका राइट आंसर था इसका आंध्र प्रदेश। ये कल के क्विज का आपका राइट आंसर था। चलिए अब बात करते हैं आज की करंट अफेयर की। आज का पहला प्रश्न देखिए, अंद्रेस मैनुअल लोपेज ओब्राडोर निम्न में से किस देश के नए राष्ट्रपति चुने गए हैं? तो आपका राइट आंसर होगा मैक्सिको। ये नाम आप ध्यान रख लीजिएगा थोड़ा सा, जो अंद्रेस मैनुअल है इनको हाल ही में मैक्सिको का नया राष्ट्रपति चुना गया है, ठीक है। ये देख सकते हो यहाँ पे। यहाँ पे देखिए अगर बात करते हैं इनका कार्यकाल छः साल के रहे, लिए रहेगा, इनको छः साल के लिए चुना गया है मैक्सिको का राष्ट्रपति। और यहाँ पे देखिए मैक्सिको के अट्ठावनवें राष्ट्रपति चुने गए हैं, ठीक है। चलिए थोड़ा सा यहाँ पे मैक्सिको के बारे में और जान लेते हैं। मैक्सिको की जो कैपिटल है वो है मैक्सिको सिटी। आप यहाँ पे इस तरीके से याद रख लीजिएगा, मैक्सिको के नाम से इसका मतलब कि कैपिटल है मैक्सिको सिटी, ठीक है। और इसकी जो करेंसी है मैक्सिकन पीसो, मैक्सिकन पीसो यहाँ की इसकी करेंसी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं अपना, निम्न में से किस निशानेबाज को सर्वोच्च पुरस्कार द ब्लू क्रॉस से सम्मानित किया गया है? तो आपका राइट आंसर होगा किदाम्बी श्रीकांत, सॉरी यहाँ पे अभिनव बिंद्रा, ठीक है, क्षमा चाहूँगा, अभिनव बिंद्रा यहाँ पे राइट आंसर होगा। तो देखिए निशानेबाजी का जो सर्वोच्च पुरस्कार हाल ही में दिया गया है जिसका नाम है द ब्लू क्रॉस, ये किसे दिया गया है? अभिनव बिंद्रा को, जो कि शूटिंग से संबंधित है। देखिए यहाँ से कई तरीके से क्वेश्चन बनता है। ये पूछा जाता है कि द ब्लू क्रॉस नामक जो पुरस्कार है ये किस क्षेत्र में दिया जाता है, तो आपको ध्यान रखना है निशानेबाजी के क्षेत्र में दिए जाने वाले सर्वोच्च पुरस्कार है। सेकंड थिंग यहाँ पे पूछी जाती है कि जो अभिनव बिंद्रा है इनका संबंध किससे है, तो ये निशानेबाज से संबंधित है, शूटिंग से इनका संबंध है, ठीक है, ये आप ध्यान रख लीजिएगा। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ अभिनव बिंद्रा की तो ये इनका संबंध उत्तराखंड से है, ये भी आप ध्यान रख लीजिएगा। पूछ लिया जाता है कि निम्न में से इस प्लेयर का जो कोई प्लेयर का नाम दे दिया जाता है उसका राज्य से संबंध पूछ लिया जाता है, ठीक है, तो ये उत्तराखंड से संबंधित है। फिर देखिए अगला प्रश्न है, किस देश में इबोला वायरस के संक्रमण को विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ ने इतिहास का दूसरा सबसे बड़ा प्रकोप की संज्ञा दी है?
आपका राइट आंसर होगा कांगो। देखिए अभी वर्तमान में जो है कांगो के अंदर जो इबोला वायरस है उसका बहुत ही ज़्यादा प्रकोप फैला हुआ है, बहुत खतरनाक है। और इसी वजह से जो है यहाँ पे जो विश्व स्वास्थ्य संगठन है डब्ल्यू एच ओ, इसने इसको इतिहास का दूसरा सबसे बड़ा प्रकोप घोषित किया है। ये आप ध्यान रख लीजिएगा, ठीक है। देखिए कांगो की बात की है तो कांगो से मैं आपको बता दूं इसकी जो कैपिटल है वो है किनसासा। किनसासा यहाँ की कैपिटल है कांगो की। और यहाँ की जो करेंसी है कांगो की वो है फ्रैंक और जेरेन, फ्रैंक और जेरेन यहाँ की मुद्रा है। चलिए डब्ल्यू एच ओ की बात की है तो थोड़ा सा इसके बारे में हम जान लेते हैं। डब्ल्यू एच ओ का फुल फॉर्म होता है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन या फिर विश्व स्वास्थ्य संगठन, ठीक है। इसका जो हेडक्वार्टर है जिनेवा के अंदर है, स्विट्जरलैंड का शहर है जो जिनेवा, वहीं पे इसका हेडक्वार्टर है, जो बहुत ही ज़्यादा बार पूछ लिया जाता है एग्जाम में। उसके बाद में इसके जो अध्यक्ष है वर्तमान में जो डब्ल्यू एच ओ इसके अध्यक्ष, वो आपको नाम ध्यान रखना है टेड्रोस अदनोम। टेड्रोस अदनोम जो है वर्तमान में इसके अध्यक्ष हैं, ठीक है, डब्ल्यू एच ओ के। इसकी स्थापना हुई थी 1948 में डब्ल्यू एच ओ की स्थापना हुई थी। ये सारी चीज़ें आप ध्यान रख लीजिएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है अपना देखिए, हाल ही में इसरो द्वारा प्रक्षेपित निम्न में से किस ग्रह को तीक्ष्ण आंख या सांप आई का संज्ञा दी गई है या फिर इसको जो है इस नाम से घोषित किया गया है, पुकारा गया है? तो आपका राइट आंसर होगा हाइसिस। देखिए जो हाइसिस है ये हाल ही में, जैसा कि मैंने अभी रिसेंटली आपको बताया था, एक अभी इसरो ने टोटल जो है 30 विदेशी सैटेलाइट प्लस एक जो है स्वदेशी सैटेलाइट लॉन्च किया है, ठीक है, P S L V C forty three जो लॉन्चिंग व्हीकल है उससे। और यहाँ पे देखिए 30 जो यहाँ पे विदेशी उपग्रह इसकी तो हम बात नहीं करेंगे, जो स्वदेशी उपग्रह इसकी यहाँ पे हम बात कर रहे हैं, इसका नाम है हाइसिस। हाइसिस इसका नाम है, इंग्लिश में यहाँ पे आप देख सकते हो इस तरीके से इसका नाम है हाइसिस, ठीक है। और इसका फुल फॉर्म होता है हाइपर स्पेक्ट्रल इमेजिंग सैटेलाइट, इसका फुल फॉर्म होता है, ठीक है। इसको हाल ही में इसरो ने लॉन्च किया है। तो देखिए इसी न, इस सैटेलाइट को जो है शार्प आई का यहाँ पे नाम दिया गया है, ये आप ध्यान रख लीजिएगा, ठीक है, हाइसिस को। अगर इस सैटेलाइट की मैं बात करता हूँ तो इसका लॉन्च करने का जो मकसद है वो धर मतलब कि जो ज़मीन है हमारा, जो पृथ्वी है, उसकी सतह का अध्ययन करने के लिए ही इसको लॉन्च किया है। इसको शार्प आई इसलिए नाम दिया गया है कि जो इसको ज़मीन से लगभग 630 किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थापित किया गया है, जहां से ये धरती के कोने-कोने पर नज़र रखने में सक्षम है। वहां से मतलब कि हर जगह पर पूरी ज़मीन पर जो है ये नज़र रख सकेगा, और इसीलिए इसको जो है शार्प आई या तीक्ष्ण आई का जो है नाम दिया है, ठीक है। और जैसे कि मैंने बताया इसका जो उद्देश्य है लॉन्च करने का, इसका कार्य हुआ पृथ्वी की सतह का अध्ययन करने के लिए जो है इसको लॉन्च किया है, ठीक है। इसका वेट की अगर मैं बात करता हूँ, आप नॉलेज के लिए ध्यान रख सकते हो, इसका वेट टोटल 360 किलोग्राम इसका वेट है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की।
निम्न में से किस देश की संसद में नया सत्र बिल, सॉरी शस्त्र बिल, ऑफेंसिव वेपन्स बिल 2018 में सिक्कों को कृपाण रखने हेतु संशोधन को मंजूरी दे दी है? तो आपका राइट आंसर होगा ब्रिटेन संसद ने ये मंजूरी दे दी है। देखिए जो एक बिल है शस्त्र, जो अस्त्र होते हैं, ठीक है, उनसे रिलेटेड एक बिल है ऑफेंसिव वेपन्स बिल 2018, इसका नाम है बिल का, जिसमें हाल ही में जो ब्रिटेन संसद है उसने एक बिल पारित किया है, नया विधेयक पारित किया है इसमें संशोधन के लिए, ठीक है, जिसको मंजूरी दी है। और इसका मकसद है सिक्कों को कृपाण रखने से संबंधित ये संशोधन हुआ है। यानी कि जो सिख धर्म के जो, जो मतलब कि जो लोग हैं वो जो कृपाण रखते हैं, जो मतलब कि उनके पास जो तलवार होता है, उनको रखने संबंधित ये संशोधन हुआ है। यानी कि अब यहाँ पे क्या हुआ है कि इस संशोधन में यही हुआ है कि 18 साल से ऊपर का अगर कोई भी जो व्यक्ति होता है, सिख होता है, तो वो अपने साथ ये कृपाण रख सकता है। ये कानूनी मंजूरी मिल गई है इसको, पहले कानूनी मंजूरी नहीं थी इसको, अब कानूनी मंजूरी दे दी गई है इसको अपने साथ रखने की, ठीक है। ये इस बिल के अंदर हुआ है। लेकिन ये यहाँ पे ओनली 18 साल से ऊपर वाले लोगों के लिए, उससे नीचे वाले लोगों के लिए इसको मंजूरी नहीं मिली है, ठीक है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। हाल ही में चर्चा में रही चुटकिया भुंजिया आदिम जनजाति का संबंध निम्न में से किस राज्य से है? तो आपका राइट आंसर होगा ये है उड़ीसा से। अभी रिसेंटली ये न्यूज में रहा है काफ़ी ज़्यादा। अभी देखिए जो यहाँ की जनजाति है उसने जो यहाँ के मुख्यमंत्री है जिनका नाम है जो मतलब कि नवीन पटनायक यहाँ के मुख्यमंत्री उड़ीसा के, ठीक है, अभी वर्तमान में, उनके समक्ष यहाँ की जो जनजाति है उन्होंने काफ़ी बड़ा एक आंदोलन किया था जो काफ़ी ज़्यादा अभी चर्चा में रहा है, और वो इसी जनजाति के द्वारा किया गया था, चुकटिया भुंजिया। तो यहाँ से ये पूछा जा सकता है कि निम्न में से चुकटिया भुंजिया जनजाति किस राज्य से संबंधित है, तो आपको बताना उड़ीसा, ठीक है। उड़ीसा की बात की है तो जैसा कि मैंने बताया नवीन पटनायक यहाँ पे अभी वर्तमान में मुख्यमंत्री है, और यहाँ की जो कैपिटल है वो है भुवनेश्वर, और जो गवर्नर है वो है गणेशी लाल। नेक्स्ट जो हमारा प्रश्न है देखिए, केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने पूरे देश के लिए आपात मोबाइल ऐप के तहत पैन इंडिया नंबर की घोषणा की है, यह कौन सा है? तो आपका राइट आंसर होगा 112, ठीक है, 112 जो नंबर है उसको यहाँ पे घोषणा की है पूरे इंडिया के अंदर लागू करने की पैन इंडिया नंबर की। मतलब कि ये नंबर क्या होगा कि इसी से जितने भी जो आपात से रिलेटेड जितनी भी जो सेवाएँ हैं पूरे एक ही इसी नंबर से आपको उपलब्ध होने वाली है। इस एक नंबर से आपको जितनी भी भारत के अंदर आपात सेवाएँ मिलती है आपको वो, वो सारी इससे आपको मिलेगी, ठीक है। तो यही इसका बेनिफिट होगा। नेक्स्ट जो हमारा प्रश्न है देखिए, हाल ही में ब्यूनस आयर्स में संपन्न जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के दौरान 2022 में होने वाले जी ट्वेंटी सम्मेलन की मेजबानी किस देश को सौंपी गई है? तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आपका राइट आंसर होगा भारत को।
जो नेक्स्ट जो 2022 में जो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन होने वाला है वो कहाँ पे होगा? भारत में, यानी कि भारत उसकी मेज़बानी करेगा, ये आप ध्यान रख लीजिएगा। और अभी कहाँ हुआ ये संपन्न? अभी हुआ है जो ब्यूनस आयर्स है वहाँ पे हुआ, जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था। तो ये जो, जो मतलब कि आयोजक देश है वो आप जरूर ध्यान रख लीजिएगा इनके, ठीक है। अभी हुआ है ब्यूनस आयर्स जो कि अर्जेंटीना का शहर है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन देखिए, निम्न में से किसके निम्न में से किसके द्वारा हार्ट अटैक रिवाइंड नामक अभियान शुरू किया गया है? देखिए किसके द्वारा, यहाँ पे थोड़ा टाइपिंग हुआ, मिस टाइप हुआ है। तो ये क्वेश्चन है कि निम्न में से किसके द्वारा हार्ट अटैक रिवाइंड नामक अभियान शुरू किया है? तो आपका राइट आंसर होगा खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण, जिसको फसाई इंग्लिश में आप बोलते हैं, F double S A I, ठीक है, फसाई। तो इसी के द्वारा ये हार्ट अटैक रिवाइंड नामक अभियान शुरू किया है। और यहाँ पे अगर बात करते हैं इस अभियान का लक्ष्य क्या है, तो इसका लक्ष्य है 2022 तक देश को वसा मुक्त बनाने के लिए ही इसको जो है शुरू किया है। यानी कि इस अभियान के थ्रू लोगों को जागरूक किया जाएगा वसा को कम करने के लिए, जो फैट होती है, ठीक है, उसको। और 2022 तक भारत को फैट मुक्त बनाने के लिए ही इस अभियान को शुरू किया है, जिसका नाम है हार्ट अटैक रिवाइंड, ठीक है। और ये किसके द्वारा? फसाई के द्वारा। खाद्य फसाई का फुल फॉर्म मैं आपको बता दूं, देखिए फसाई का फुल फॉर्म होता है food safety and standard authority of India. यानी कि जो भारत में जितने भी जो खाद्य पदार्थ बनते हैं, जो निर्माण किए निर्माण किए जाते हैं विभिन्न कंपनियों द्वारा, उनको ये कंपनी जो है, ये जो फसाई है संस्था, ये लाइसेंस देती है जब भी वो मार्केट में आते हैं, ठीक है। तो यही इसका काम है, जाँच करके गुणवत्ता की जाँच करती है, मतलब ये जो होती है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए आज की जो क्विज है आपके लिए, इसका आंसर आपको लिखना है नीचे कमेंट बॉक्स में। तो देखिए क्वेश्चन है, निम्न में से किस बॉलीवुड अभिनेता को सयाजी रत्न पुरस्कार 2018 से सम्मानित किया गया है? जो भी आपका आंसर है लिखना है नीचे कमेंट बॉक्स में। सो गाइस ये थी आज की करंट अफेयर। आई होप आज की वीडियो जरूर आपको पसंद आई होगी। किसी भी क्वेश्चन से रिलेटेड कुछ डाउट है तो लिखना है नीचे कमेंट बॉक्स में। Thank you so much for watching us. धन्यवाद।